क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trustworthy channel study for civil services पे आज आपके समक्ष लेके आ गए हैं ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल का current affair हिंदी इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में और प्रीलिम्स और मेंस एग्जामिनेशन जो आपका होता है UPSC और अदर स्टेट पीसी एग्जामिनेशन के लिए उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो टॉपिक्स हमारे आज हम पढ़ने वाले हैं उसके बारे में समझ लेते हैं। Brucellosis जो है ये आपका एनिमल्स में होता है और एनिमल्स से ये ह्यूमंस में भी जा सकता है, ठीक। इसको जूनोटिक डिजीज़ बोलते हैं। अर्मेनियाई नरसंहार या फिर Armenian genocide, ये वर्ल्ड वॉर वन जब हो रहा था तो टर्की उस समय ओटन ओटोमन एम्पायर था। ओटोमन एम्पायर में जो है आज का टर्की जो है उसका वो भी आता था, तो वहाँ से पूरब पूर्वी जो टर्की था वहाँ से कई लोग जो आर्मेनियन थे वो भेजे गए थे, तो उनको वहाँ पे पूरब के जो टर्की था उसमें कई सारे आर्मेनियन वाले जो बंदे थे, बंदे बंदियाँ, उन सबको मारा गया था। तो उसके ऊपर डिस्प्यूट है और यूएसए अब बिडेन के अंतर्गत वो कह रहा है कि हम इसको मान मतलब मान लेंगे, रिकॉग्नाइज कर लेंगे कि हाँ नरसंहार हुआ था। तो इसलिए टर्की की जो है आज के टाइम पे जो टर्की है उसकी फजीहत होने वाली काफ़ी। और ये है चीज़। अगला जो टॉपिक है हमारा Swine fever. मिज़ोरम अपना जो है राज्य, भारतीय राज्य, इसमें पहली बार भारत में पाया गया है और ये Swine fever, और ये ह्यूमंस में तो नहीं पहुंचता है लेकिन ये पहली बार पाया गया और इससे पिग्स, स्वाइन मतलब सुअर होता है, तो पिग्स में काफ़ी तेज़ी से फैल गया। ये क्यों, कैसे, क्या होता है सब समझेंगे। जम्मू एंड कश्मीर में आर्टिकल नंबर 311 sub clause two sub clause C के अंतर्गत जो है जम्मू कश्मीर ने एक फोर्स बनाई है और टू जो कि एक्ट करेगी government staff, ठीक है ना, जो कि गवर्नमेंट जो है जम्मू एंड कश्मीर के खिलाफ काम कर रही है। मतलब ये सरकारी कर्मचारी सरकार के जम्मू एंड कश्मीर के सरकार के खिलाफ जो काम कर रहे हैं तो उनसे निपटने के लिए, ऐसे सरकारी कर्मचारियों से निपटने के लिए आर्टिकल नंबर 311 का सहारा लिया गया, जिसके अंदर अंतर्गत क्या होता है कि सरकार ऐसे सरकारी कर्मचारियों को विदाउट इंक्वायरी निकाल सकती है, ठीक है। तो इसी के ऊपर बवाल मचा हुआ है, क्रिटिसिज्म काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और प्रीलिम्स और मेंस के लिहाज से भारत का तेल और गैस उत्पादन गिर रहा है, लगातार गिर रहा है पिछले एक दशक से, लेकिन अब दिक्कत ज़्यादा होने वाली है क्योंकि बाकी जगह भी तो तेल नहीं आ रहा है ना, तो ये चीज़ है। आज देखिए दो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। एक तो 25 अप्रैल को जो है World Malaria Day होता है, ठीक। मलेरिया डे जो है आपका किससे होता है बताइए, आ, क्या ये वायरस से होता है, किससे होता है, ये क्वेश्चन है आप लोगों से। दूसरी चीज़ जो है, जो हमारे study for civil services जिसने चालू किया था ज्ञान प्रकाश मिश्रा जी, उनका आज हैप्पी बर्थडे है, तो आप लोग उनको विश कर सकते हो कमेंट बॉक्स में, अपना प्यार जो है उमड़ उमड़ के उनके ऊपर डालिए यहाँ पर। और आगे बढ़ने से पहले आप लोग को रिमाइंडर देना चाहते हैं कि EPFO 2020 और UPSC 2021 का Complete Paid Group चल रहा है और सिर्फ टेस्ट सीरीज का भी Paid Group चल रहा है। आप लोग को इन नंबर्स पे कॉल करना है eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero double six zero eight nine पर, ठीक है। अगला पहला जो हमारा टॉपिक है वो है Brucellosis. Brucellosis जो होता है ये आपका एनिमल हस्बेंड्री के ऑफिसर जो है पशुपालन अधिकारियों ने जर्सी फार्म विथूरा में जानवरों के एक जूनोटिक संक्रमण, जूनोटिक संक्रमण का मतलब यही है कि ये एनिमल से ह्यूमंस में भी चली जाती है ये वाली डिजीज जो है, ठीक। उन्होंने कई सारे Brucellosis के केस को ढूंढा है। ये एक बैक्टीरिया, अब ध्यान से सुनना जो बताता जा रहा हूँ, बैक्टीरिया यानी जीवाणु का संक्रमण है। एनिमल से ह्यूमंस में मतलब इंसानों में जा सकता है आपका एनिमल से, और कैसे जा सकता है, या तो आप उसका कंजम्पशन कर लो रॉ मीट का, ठीक है, कच्चे मांस का आप जो है कंजम्पशन करो, उपभोक्ता उपभोग करो, या फिर अनपेस्चराइज्ड डेयरी प्रोडक्ट्स को आप उसको पी लो, ठीक है। तो अब देखो सिस्टम यहाँ पे ये होता है, पेस्चराइजेशन आप लोगों को पता है क्या है, एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है। देखिए पास्चर एक थे बंदे जिन्होंने ये technology ढूंढी थी, दूध को गर्म करो और फिर एकदम एकदम तुरंत जो है उसको बहुत ही ज़्यादा माइनस डिग्री टेम्परेचर में लेके चले जाओ, तो उससे क्या होता है कि जीवाणु मर जाते हैं और मतलब जो भी उसके अंदर हैं इस तरीके के, और फिर एकदम से वो ठंडा हो जाता है तो फिर उसमें फिर से पनप भी नहीं पाते हैं। तो इसी को बोलते हैं पेस्चराइज्ड डेयरी प्रोडक्ट। तो अगर आप कच्चा मा-, मांस या फिर अनपेस्चराइज्ड डेयरी प्रोडक्ट पीते हो तो उसकी वजह से आपको ये वाला, अ, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकता है, Brucellosis, ठीक। अभी तो खैर कोई रिपोर्ट नहीं हुआ है ह्यूमंस के अंदर जो ये वाला केस है अभी फ़िलहाल, हाल फिलहाल में। Brucellosis है क्या, बैक्टीरिया से होता है जो है ब्रुसेला बैक्टीरिया का नाम है। ये ह्यूमन एनिमल दोनों को इफेक्ट कर सकता है। आप गंदा खाना खाओगे, रॉ मीट खाओगे, अनपेस्चराइज्ड मिल्क पियोगे, और ये जो जख्म वखम है कोई तो उनसे भी फैल सकता है, हवा से भी फैल सकता है, ठीक। जो centre for disease control and prevention है उन्होंने 140 केस इसके बताए हैं, आ, हर साल आते हैं यूनाइटेड स्टेट्स में। ये ऐसे लोग जो एनिमल्स के साथ में काम करते हैं, जो रॉ मीट को काटते हैं, मतलब कसाई वसाई जो होते हैं, उनको जो है हाईएस्ट चांस है। और अगर इसको नि-, छ-, कम करना है तो रॉ कच्चा मीट मत खाओ, अनपेस्चराइज्ड डेयरी मिल्क मत पियो, अ, प्रोटेक्टिव क्लोथिंग पियो, अ, मतलब पियो नहीं, क्लोथिंग पहनो और वर्क करो एनिमल्स के साथ में। जब उनके साथ काम कर रहे हो तो मतलब जैसे पीपीई किट पहनते हैं ना लोग कोविड से बचने के लिए, वैसे ही इस वाले बैक्टीरिया से बचने के लिए भी जो है सुरक्षात्मक जो है आपको कपड़े पहनने चाहिए। कौन सी वैरायटी ऑफ एनिमल्स में हो सकता है Brucellosis? देखिए इसमें बकरी, बकरी हो गई, भेड़ हो गई, सुअर, मवेशी, कुत्ते और गाय। अब देखो कई लोग ये सोच सकते हैं कि कुत्ते का दूध कौन पीता है, तो ऐसा नहीं, कुत्ते भी खाया जाता है, नागालैंड वागालैंड में देखो खा जाते हैं लोग, ठीक है। तो ये वाली चीज़ है। बाकी ट्रांसमिशन ऑफ बैक्टीरिया ये कैसे हो सकता है, जैसा बताया ईटिंग से, ब्रीदिंग से, ओपन वुंड मतलब झ-, जख्म वखम है, वहाँ से भी हो सकता है। सिम्टम क्या है आपके, जो मतलब ह्यूमंस में जो फ्लू वाले सिम्टम्स होते हैं वो सारे सिम्टम होते हैं इसमें भी, जो है कमर दर्द, भूख लगना, ठीक है ना, एपेटाइट लॉस, भूख ना लगना होगा बल्कि यहाँ पे, ठीक है, भूख ना लगना, पीठ दर्द, ठंड लगना, सर दर्द, पेट में दर्द, जोड़ों में दर्द, ये सारी चीज़ें होती हैं। बुखार, वजन कम होना। जूनोटिक डिजीज़ क्या होती है ये समझना जरूरी है। देखिए इसका मतलब ये होता है कि इस तरीके की बीमारी है जो कि ह्यूमन पॉपुलेशन में भी हो सकती है। कैसे कैसे एनिमल से ह्यूमन पॉपुलेशन में भी जा सकती है, कैसे, या तो डायरेक्टली और या फिर किसी और इंटरमीडिएट स्पीशीज के जरिए, ठीक। जेनेटिक इन्फेक्शन जो है ये कई तरीके से हो सकते हैं, जैसे ब्रुसेला तो आपका बैक्टीरिया है, जीवाणु से संबंधित है, ये आपका वायरस भी हो सकता है, ठीक, और ये आपका पैरासिटिक भी हो सकता है, परिजीवी प्रकृति का भी हो सकता है, और विद एनिमल का जो है वाइटल रोल होता है ऐसे इन्फेक्शन में। एग्जाम्पल जो जूनोस के हैं वो एच आई वी एड्स हो गया, इबोला, मलेरिया, कोविड नाइन्टीन। मलेरिया का मैंने अभी आप लोगों से क्वेश्चन पूछा था, उसका आंसर है पैरासाइट्स, ठीक। हालांकि इसको फैलाता है फीमेल, बहुत इंपॉर्टेंट <laughs> फीमेल एडिस, नहीं नहीं फीमेल एनोफिलीज मच्छर इसको फैलाता है, ठीक है, ये वाली बात है। अगला जो हमारा टॉपिक है वो है Armenian genocide. सिंपल सी यहाँ पे एक चीज़ है, वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पर ओटोमन एम्पायर को जब हटा रहे थे, मतलब उनके खिलाफ ओटोमन एम्पायर, पहले बाल्कन वॉर्स वो सारे हुए ना, आपको अगर वर्ल्ड history पढ़ी है आपने थोड़ी बहुत भी तो आपको समझ में आ जाएगा। तो ओटोमन एम्पायर का जो ईस्टर्न पूरब पूर्वी जो उस समय का एंटोलिया था, जो आज का टर्की उसको पहले एंटोलिया बोलते थे, तो वहाँ के लोग जो आर्मेनियन उसके थे उनका नरसंहार किया गया था, ठीक। इसको टर्की जो है वो मानता नहीं है। वह जो लोग इसके फेवर में बात करते हैं कि नरसंहार हुआ, वो ये कहते हैं पंद्रह लाख लोग मरे थे, ठीक। टर्की कहता है नहीं नहीं एक दो लाख ज़्यादा ज़्यादा मरे थे। यूएसए जो है एक तरीके से ज़्यादातर टर्की के फेवर में रहा है और उसने कहा हाँ जेनोसाइड नहीं हुआ था, लेकिन अब बिडेन का जहाँ तक है ये कह रहा है कि भाई हम इस नरसंहार को, Armenian नरसंहार जो है इसको मतलब रिकॉग्नाइज करेंगे, ठीक, मानेंगे कि हाँ भाई ऐसा हो सकता है। तो इसमें टर्की जो वहाँ का है उसकी बड़ी फजीहत होने वाली है कि मतलब उसकी जो आज तक उसने अपना स्टैंड ले रखा था उसके अगेंस्ट में उसका जो एक दोस्त जो पहले जो उस समय था और अभी तक उसने जो है दोस्त ने अब एक तरीके से कह दिया हाँ नहीं नहीं इन्होंने तो नरसंहार किया था, ये पूरा काम मतलब है और कुछ नहीं है यहाँ पर। जो बिडेन ने ये कह दिया औपचारिक रूप से कि जर्मन ये Armenian genocide हुआ था, चौबीस अप्रैल को रिमेम्बरेंस डे होता है, याद किया जाता है इसको। और इसमें यह है कि यूएसए के रिलेशन जो है टर्की के साथ में थोड़े से ख़राब हो सकते हैं। और Armenian genocide में यही हुआ था उन्नीस सौ पंद्रह से उन्नीस सौ बाईस के बीच में जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ था, सॉरी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ था, ना कि world war two, first world war की बात हो रही है।
तो यहाँ पर थोड़ा सॉरी इसके लिए बोलता हूँ, ठीक। तो हिस्टोरियंस ये कहते हैं कि इस समय काफ़ी लोग को जो है किलिंग, स्टारवेशन, भूख से मर गए, मर गए थे कई लोग, जो कि ईस्टर्न ऑन्टोलिया से आ रहे थे, ओटोमन तुर्क ने भेजे थे, ठीक। और ये डिफ़िकल्ट है कितने लोग मरे थे, इसी पे काफ़ी डिस्प्यूट है। और ये देखिए टर्की का मैप है आज के टाइम का, ये देखिए ऐसे, ठीक। जॉर्जिया से भी लगता है, ब्लैक सी से भी लगता है ये, साइप्रस ये रहा, मेडिटेरियन सी से भी लगता है, एजेरियन सी है, एजियन सी है ये आपका, ठीक। सी ऑफ मरमरा है, ठीक है। और बॉस्फोरस ये वाली ये हो गई खाड़ी एक तरीके से। टिग्रिस नदी देखिए जहाँ से जा रही है, यूफ्रेट्स ये है आपकी, सीरिया से होते हुए सीरिया से भी ये टच करता है। तो इस तरीके से आपको ये देखना चाहिए कहाँ कहाँ से, मेडिटेरियन सी से टच कर रहा है, ब्लैक सी से भी टच कर रहा है, ठीक है, जॉर्जिया से टच कर रहा है। ये वाला कौन सा देश है बताइए, ये अजरबैजान है कि अर्मेनिया है? ये क्वेश्चन है आप लोगों से। ईरान से भी देखिए टच करता है यहाँ पर। ये लेक कौन सी, लेक वैन वैन है, ठीक। ये सारी ऐसे देखते चला करिए बार बार। और अंकारा इसकी कैपिटल है। एक्नॉलेजमेंट होने से यही होगा कि यूएस मतलब एक तरीके से वो मतलब पहले नहीं मान रहा था टर्की की मतलब गलती है, अब गलती मान रहा है उसकी, ये चीज़ है, सारी चीज़ बताई गई है, ठीक। तो अगला जो हमारा टॉपिक है वो है Swine fever, ठीक है। अब मिजोरम में और भारत में पहली बार अफ्रीकन Swine fever पाया गया, ध्यान रखना अफ्रीकन Swine fever ये वैसे तो ह्यूमंस में नहीं फैलता है, ठीक, नहीं फैलता है, कोई भी अभी तक नहीं केस ऐसा पाया गया है। और चार डिस्ट्रिक्ट जो मिजोरम की हैं, मिजोरम जो कि शेड्यूल सिक्स का, भारतीय संविधान के शेड्यूल सिक्स का जो एक स्टेट है, कौन कौन से आते हैं? आसाम, आपका मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, ठीक। तो ये होते हैं, उनको डिक्लेयर कर दिया गया है कुछ चार डिस्ट्रिक्ट को एपी सेंटर, जहाँ पे अफ्रीकन Swine fever हो गया। एक हज़ार एक सौ उन्नीस सुअर जो है एक महीने में मर चुके हैं। और ये ह्यूमन में नहीं होता है, ट्रांसफ़र नहीं होता, संक्रमित नहीं करता है। ये वाला फिगर मैं पहले इसको थोड़ा सा रिवाइज करा दे रहा हूँ, पहले इसको कर चुके हैं लोग कवर। इसकी वैक्सीन कोई नहीं है, या छोटे मोटे जो टिक्स होते हैं, जो कीड़े मकोड़े होते हैं, उनसे भी फैल जाता है ये, जो खून चूसते हैं इन सुअर का। ये वाइल्ड जो जंगली सुअर है उससे भी फैल सकता है, जो डोमेस्टिक सुअर है उससे भी फैल सकता है, ह्यूमंस में होता नहीं है, ठीक। सिम्टम्स देखिए वही है, ज़्यादा बुखार आ जाता है, रेडनेस आ जाती है, वॉमिटिंग, डायरिया। और ये कहाँ कहाँ होता है, एशियन कंट्री जहाँ पे ये होता है वो है नॉर्थ कोरिया, वियतनाम में सबसे ज़्यादा है, ध्यान रखना वियतनाम में सबसे ज़्यादा है, लाओस, कंबोडिया, चाइना, मंगोलिया तो ही है। और ये मतलब आपका फैलता कैसे है, जो लोग काम कर रहे हैं उनसे फैल सकता है, जानवर से जानवर में ही जाएगा लेकिन, ठीक है। और किचन वेस्ट, फूड रेसिड्यूज, सुअर खाते हैं वहाँ पे, तो वहाँ से उससे भी फैल सकता है। ये पहली बार भारत में फैला है हमारी कंट्री में। सितंबर 2019 में क्या हुआ था कि कई सारे चाइना की पॉपुलेशन जो है, पिग पॉपुलेशन ख़त्म हो गई थी। एक्सपोर्टर कंज्यूमर, दुनिया का सबसे बड़ा आयातक और उपभोक्ता ठीक, जो सॉरी निर्यातक और उपभोक्ता कौन है पोर्क का? चाइना है, ठीक। और ये लार्ज स्केल फिर वहाँ पे जब बीमारी फैली अफ्रीकन Swine fever चाइना में, तो बहुत ज़्यादा लोग मतलब पिग्स को मारा गया ताकि और आगे रोका जा सके। ये वायरल डिजीज़ है, African swine fever viral disease है। ब्रुसेला कौन सी थी कमेंट करके बताइए, ठीक है। और ये आपका डोमेस्टिक पिग्स और वाइल्ड दोनों को करता है। इसमें फीवर बहुत तेज़ी से आता है, अंतः रक्त स्रावी बुखार होता है ये, ठीक। डिजीज़ जो है ये इस, इसकी फैटिलिटी रेट बहुत ज़्यादा है, मतलब अगर किसी को हो गया तो हंड्रेड परसेंट ख़त्म होना ही होना है। जैसा कोविड में आप लोग को आप लोगों ने देखा होगा कि इसका जो रिकवरी रेट है बहुत ही अच्छा है, कम लोग मर रहे हैं लेकिन बहुत ज़्यादा लोग को हो रहा है, तो उस हिसाब से भी अगर एब्सोल्यूट नंबर पर देखो तो काफ़ी ज़्यादा लोग को, बहुत ज़्यादा लोग मर भी चुके हैं इसके थ्रू। और इसमें देखिए इस रूट जो ट्रांसमिशन का है वो है या तो जो भी डोमेस्टिक हो चाहे जंगली सुअर हो, वो मर गया हो या जिंदा हो, उससे डायरेक्टली भी हो सकता है ट्रांसमिशन किसी दूसरे सुअर को, ठीक, पिग्स को, स्वाइन को। इनडायरेक्ट जो है आपका ये है कॉन्टेमिनेटेड जो गंदा जो फूड वेस्ट है, फीड है, गार्बेज है, ठीक है, उससे भी हो जाएगा। और जो ये टिक्स हैं, बायोलॉजिकल वेक्टर बोलते हैं, मतलब कि ये लेके जाते हैं इधर से उधर इस वायरस को। और इसमें इसके सिम्टम्स क्या है, तेज़ बुखार, वही सारी चीज़ें जो अभी बताई थी। और ये इम्पोर्टेंट क्यों है डिटर्मिन कि मतलब ये अफ्रीकन Swine fever ही है, क्योंकि ये अलग होता है पहली बात तो क्लासिकल Swine fever से, ठीक। अफ्रीकन Swine fever अलग है और आपका जो ये सांस्कृतिक Swine fever है ये अलग है, ठीक है। और सामान्य सामान्य Swine fever भी अलग है। और जिसके मतलब सिम्टम्स तो सेम है ये सब जैसे, बट ये जो है वायरस की जगह, but is cause by a different virus, किसी और वायरस की वजह से होता है आपका क्लासिकल Swine fever. और इसकी वैक्सीन है, लेकिन अफ्रीकन Swine fever की वैक्सीन नहीं है, ठीक। अगला जो हमारा टॉपिक है वो है जम्मू कश्मीर में बिना जांच के सरकारी कर्मचारियों के खिलाफ कार्रवाई की फोर्स गठित की गई है। अब देखो यहाँ पे क्या हुआ है, जम्मू एंड कश्मीर के प्रशासन ने एक स्पेशल टास्क फोर्स बनाई है, एसटीएफ, जो कि ऐसे सरकारी कर्मचारी जो सरकार के खिलाफ काम कर रहे हैं, सरकार जो राज्य की security के खिलाफ काम कर रहे हैं, उनको तुरंत निकाल दिया जाएगा, कोई भी इंक्वायरी नहीं बैठा ली जाएगी, ध्यान रखना। और ये किस आर्टिकल के अंतर्गत हो रहा है, आर्टिकल नंबर 311 क्या सब क्लॉज टू का सब क्लॉज सी, ठीक है। तो इस ये जो सी है ना, इसमें ये बताया गया है कि security ऑफ स्टेट के मद्देनजर किसी सरकारी जो एम्प्लॉय को निकाला जाएगा तो उस अगर तो जो है अगर security ऑफ स्टेट का मामला है तो इंक्वायरी बैठाने की जरूरत नहीं है, बिना इंक्वायरी के भी उनको चलता कर सकते हो आप, ये चीज़ बताई गई है, ठीक है। सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के उसमें इंक्वायरी बैठाने की जरूरत नहीं है, कोई जांच वांच नहीं होनी है, सीधे निकालो उनको, है ना, कोई हमें नहीं चाहिए ऐसे कर्मचारी जो गवर्नमेंट की नौकरी करते हैं, गवर्नमेंट को निकालने हट की security के खिलाफ, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। और ये मतलब देखिए आर्टिकल नंबर 311 दो जो है वो तो ये कहता है कि सरकारी कर्मचारी को हटाना तो जांच होनी चाहिए, ठीक, अगर उनकी रैंक को कम करना जांच होनी चाहिए। लेकिन जो सी है सेक्शन, इसका सब क्लॉज सी जो है वो ये कहता है कि अगर security ऑफ स्टेट की बात है तो भैया जांच कराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक। और गवर्नमेंट ने ऑर्डर किया है एक S T F special task force जो तेज़ी से स्क्रूटनाइज करेगी ऐसे केसेस को टाइम बाउंड मैनर में, मतलब बता दे कुछ टाइम इनका होगा कि इतने दिन में उस, इनको जो है बताना है कि ऐसे केसेस का कि गवर्नमेंट ये एम्प्लॉय ये सम्मिलित है, मतलब संदिग्ध है मामला इसका कि नहीं है, या फिर ये security ऑफ राज्य का जो सुरक्षा है उसके खिलाफ काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ठीक, ये वाली बात है। अगला जो है order that the terms of the reference of the S T F would include, अच्छा ये एम्प्लॉय कौन है जो सस्पेक्टेड हैं इनके बारे में बताएगा, ठीक, एस टी एफ बताएगा। और जो है एक कमेटी बनाई गई है गवर्नमेंट के द्वारा, वो क्या करेगी कि जो लोग भी एस टी एफ ने बताए हैं सस्पेक्टेड एक्टिविटीज़ कोई कर रहा है एम्प्लॉयज़, उसको जो नेम वो उठा के दे देगा। आर्टिकल नंबर यही तीन सौ ग्यारह sub clause two sub clause C के अंतर्गत उठा के एस टी एफ ऐसे सस्पेक्टेड जो हैं कर्मचारी उनके नाम उठा के कमेटी को देगा जो गवर्नमेंट के द्वारा बनाई जाएगी। और ये कमेटी जो टेरर मॉनिटरिंग ग्रुप है उनके साथ मिलते हुए इस तरीके के जो मेंबर हैं उनको पहचानेगा पुख्ता सबूत के साथ में, ठीक, आइडेंटिफाई सच अदर एम्प्लॉयज़। एक तो एम्प्लॉयज़ वो हो गए जो एस टी एफ ने दिए, और इन्होंने जो है टेरर मॉनिटरिंग ग्रुप के साथ में मिलके ये जो कमेटी है इन्होंने और भी पहचाने इस तरीके के एम्प्लॉयज़। और उसके बाद जो है जो एजेंसीज़ हैं, डिपार्टमेंट है, उनकी मदद लेते हुए जो है इनको आइडेंटिफाई करेंगे, उनको निकाला भी जाएगा, ठीक। इसका जो है आलोचना ये हो रही है कि लोग मतलब विपक्ष क्या बोल रही है कि भैया ये बहुत ही आदेश जो है निर्दयी है, आर्बिट्रेरी है, ड्रैकोनियन है, एक पक्षीय है, ठीक, और ये कि एम्प्लॉय जो काम कर रहे हैं उनके खिलाफ है, उनके अधिकारों के खिलाफ है, उनके इंटरेस्ट के खिलाफ है। और ये कहा जा रहा है कि यार इतने सारे लॉ हैं, उनमें कई सारे प्रोविजंस दे रखे हैं, उस उन प्रोविजंस को यूज़ करते हुए कि सर्विस का जो है वायलेशन उल्लंघन हो रहा है, आप उनको निकाल देते या कुछ एक्शन लेते। आप सीधे संविधान को ले रहे हो और इंक्वायरी को बिना बैठाए, मतलब उनको उनको आप सुन भी नहीं रहे हो और तुरंत उनको निकाल दे रहे हो, ये चीज़ गलत है, ठीक। ये कह रहे हैं कि किसी नए ऑर्डर की ज़रूरत नहीं थी, और ऑर्डर जो हो भी वो आ, मतलब इस तरीके से का ये ऑर्डर हो गया जो कि गवर्नमेंट और जो ब्यूरोक्रेट हैं वो उनके हाथ में मतलब आर्बिट्रेरी टाइप का है कि अपनी मनमानी करेंगे वो लोग, ठीक। Tool for the government and the bureaucrat to suppress the their, मतलब अपने जो अधीनस्थ जो लोग हैं।
आपके ब्यूरोक्रेसी में, नौकरशाही में, वो सब अपने अधीनस्थ जो लोग हैं उनके खिलाफ अपनी मनमानी करेंगे। ठीक, एम्प्लॉय को डिसमिस करना और या फिर उसको कोई जो है पनिशमेंट देना और उसकी इंक्वायरी ना करना, ये प्रिंसिपल ऑफ जस्टिस और बेसिक जो राइट्स हैं उनके खिलाफ है। ये कह रहे हैं जो न्याय का सिद्धांत है या फिर जो मूलभूत अधिकार है उनके खिलाफ है, ये चीज़ हो गई। ठीक, अगला जो हमारा टॉपिक है वो ये है, भारत के तेल और गैस उत्पादन में गिरावट आ रही है। अब ये तो साफ बात है, चाहे वो ऑयल की बात हो बावन फाइव पॉइंट टू परसेंट गिर गया है, नेचुरल गैस की बात हो तो एट पॉइंट वन परसेंट गिर गया है आपका फाइनेंशियल ईयर में इक्कीस वाले में। ठीक, और ये इसके जो है एब्सोल्यूट नंबर दे रखे हैं। और रीज़न इसमें देखिए यही है, कोविड नाइन्टीन की वजह से डिले हो रहा है, जो प्रोड्यूसर्स हैं वो प्रोडक्शन जो है वो लोअर प्रोडक्शन कर रहे हैं, और इंडिया के क्रूड ऑयल और नेचुरल गैस का डिले किस चीज़ में है? डिले में यही है कि जो लाइसेंस दिए गए हैं वहाँ पे ऑयल का एक्सप्लोरेशन नहीं हो पा रहा है, और एक्सप्लोरेशन हो पा रहा है तो उससे प्रोडक्शन नहीं हो पा रहा है। और ये देखा गया है भारत में पिछले एक दशक में लगातार आपका क्रूड ऑयल हो या नेचुरल गैस हो वो गिरा है। अगर वहाँ पे ट्रेंड वाला क्वेश्चन पूछेगा तो ये इसका ये गिरता हुआ आएगा। ये ये देखिए कंसिस्टेंटली, देखिए ये जो लाइन है ना, ये एक स्टेटमेंट बन सकता है क्वेश्चन का, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन वो ऑलरेडी पहले पूछ चुका है, इसलिए प्रीवियस क्वेश्चन और रोज ये हमारा सुबह छः बजे वाला, क्योंकि मैंने तो लगाए हैं सारे क्वेश्चंस, तो आप लोगों को जो है जहाँ पे ज़रूरत की चीज़ है वो बताता चलूँगा। ठीक, भारत का कच्चा तेल और प्राकृतिक गैस का उत्पादन क्यों गिर रहा है? देखिए क्रूड ऑयल और ये जो प्रोडक्शन है वो एक तो जो कुएँ हैं जहाँ से हम निकाल रहे हैं वो बहुत ही बुजुर्ग हो गए, मतलब हमने ज़्यादातर तो निकाल लिया, उनको चूस लिया है ऑलरेडी। ठीक, तो वो लेस प्रोडक्टिव हो गए हैं समय के साथ में। क्रूड ऑयल प्रोडक्शन जो इंडिया में है भी वो दो लोगों के द्वारा ही ज़्यादातर किया जाता है, एक तो ओएनजीसी हो गया और दूसरा ऑयल इंडिया हो गया। ठीक, ओएनजीसी बट नेचुरल है कि नेचुरल गैस को निकालता है और ऑयल इंडिया क्रूड ऑयल को। और there were more no more easy oil and gas. अब देखिए वही चीज़ है कि जैसे कि अब एक तो जो हैं उनसे हमने उनको चूस लिया पूरा, बहुत कम बचा है। और दूसरी चीज़ कह रहा है कि यहाँ पे जो हैं उसमें जो हमारे पास technology है उसके अनु उसके बाद भी वहाँ से तेल निकालना काफ़ी कठिन है, काफ़ी डीप वाटर फील्ड्स हैं, इतना आसान नहीं है, ये चीज़ कह रहा है। ठीक, तो एक तो कुएं जो हैं वो चूस गए और जो बचे हैं वो बहुत ही ख़तरनाक जगह पे हैं, बहुत ही उसमें ज़्यादा टेक्निक लगेगी, ज़्यादा डीप में है। ठीक, जो फॉरेन प्लेयर्स का जो इंटरेस्ट है ऑयल और नेचुरल गैस में वो भी कम है भारत में। ठीक, प्राइवेट पार्टिसिपेशन, निजी भागीदारी का अभाव भी है हमारे यहाँ oil oil and natural gas के एक्सप्लोरेशन में, प्रोडक्शन में। वो क्यों है? क्योंकि हमारे यहाँ जो जो भी upstream oil and gas sector, देखो अप स्ट्रीम का क्या मतलब है, जो पीछे मतलब जहाँ से आप एक्सप्लोर करोगे कि भैया कहाँ पे तेल के या फिर गैस के वो हैं, और जहाँ से आप प्रोडक्शन करोगे वो अप स्ट्रीम कहा जाएगा, ठीक, ऊपर की तरफ। और डाउन स्ट्रीम क्या है, जहाँ पे आप फिर मार्केटिंग करते हो, उसकी रिफाइन रिफाइनरी करके और फिर मार्केटिंग की जाती है, ठीक। तो अप स्ट्रीम में जो क्या है कि जो आपका ऑपरेशनलाइजेशन है हाइड्रोकार्बन ब्लॉक का, वो उसमें डिले बहुत है, बहुत ज़्यादा लंबित होती है। इनका जो संचालन है हाइड्रोकार्बन ब्लॉक्स का, इसमें काफ़ी डिले है। कभी यार environment, पर्यावरण का क्लियरेंस नहीं मिलेगा, कभी रेगुलेटर जो है वो कुछ अपना अड़ंगा लगा देगा, जो उनके प्लान्स हैं वो मौजूद नहीं होंगे। तो ये सब कारण की वजह से डिले होता है काफ़ी ज़्यादा, और बहुत ही मिसमैच भी होता है, कुछ क्लियरिटी नहीं होती कि भैया नीति है क्या, करना क्या है, कब नहीं, क्या नहीं करना है। तो इसकी वजह से जितना देखो कम कम क्लैरिटी होगी उतना ज़्यादा एक बात समझ लेना करप्शन भी ज़्यादा होगा, ठीक है। गवर्नमेंट जो है वो फॉरेन प्लेयर्स के पास जाना चाह रही है, कह रही है भैया आओ, अब चेंज हो गया है, अब काफ़ी जो है ट्रांसपेरेंसी आ गई है, पारदर्शिता आ गया है, काफ़ी खुला माहौल है, ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस पे हम कर रहे हैं। इंटरनल मैक्सिमम प्रोडक्शन लेवल जो है ऑयल एंड गैस मेजर्स का, वो क्लाइमेट चेंज की वजह से भी लोग जो हैं वो प्रोडक्शन को कम ही करना चाहते हैं। तो ये भी एक रीज़न है कि हमारे यहाँ जो फॉरेन प्लेयर्स आ भी रहे हैं वो भी बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन नहीं करना चाह रहे हैं, क्योंकि उन लोगों ने क्या है कि जलवायु से निपटने के लिए कुछ जो है प्रण ले रखे हैं। तो ये प्रण और जो है इंडिया के गैस और तेल उत्पादन पर असर डाल रहा है, ठीक। लो डोमेस्टिक प्रोडक्ट जो आपका प्रोडक्शन है क्रूड ऑयल का, नेचुरल गैस का, उसकी वजह से क्या है कि हमें बहुत ज़्यादा आयात करना पड़ रहा है, इंपोर्ट करने पड़ रहे हैं। इंपोर्ट हम किस में करेंगे, डॉलर में करेंगे। कुल मिला के फॉरेक्स पे भी खतरा है हमारा, फॉरेन रिजर्व जो है, ठीक। इंपोर्ट का शेयर बढ़ के जो है सत्तासी दशमलव छः हो गया है, ठीक, जो कि 2012 में देखा जाए तो इक्यासी था। बहुत ही ज़्यादा हम इम्पोर्ट करते हैं यार क्रूड ऑयल। और अगर हमें इसको ऑयल और गैस के प्रोडक्शन को बढ़ाना है तो, और भारत आत्मनिर्भर, भारत निर्भर जो गवर्नमेंट का एक स्लोगन इनिशिएटिव है, इसको पाना है, तो हमें क्या करना होगा कि हमें जो है छः दशमलव दो प्रतिशत से इसको बढ़ाकर पंद्रह प्रतिशत तक लाना होगा आपका 2030 तक, जो भारत में ऑयल और गैस का प्रोडक्शन है, ठीक है, एक्सप्लोरेशन प्रोडक्शन ये सारी चाहिए। तो देखिए अगला जो हमारा जो सेक्शन है उसको बोलते हैं हम लोग कौन बनेगा I S P C S. इसमें बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ हम लोग करते हैं कि हम लोग सिर्फ पढ़कर निश्चिंत होकर नहीं बैठ जाते हैं, पढ़ के किस तरीके से क्वेश्चन करना है, किस तरीके क्या क्या चीज़ों का ध्यान रखना है, वो सारी चीज़ रखते हैं और समझते हैं यहाँ पर, ताकि जो है सिली मिस्टेक ना हो, एलिमिनेशन मेथड का यूज़ करें ताकि हम लोग क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा सही करें। देखिए ग्लोबल वैश्विक ऊर्जा ट्रांजिशन जो इंडेक्स है, वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक जो है, इससे संबंधित कौन से स्टेटमेंट फॉल्स पूछे गया है, ठीक, वहाँ पे क्या पूछेगा, इनकरेक्ट पूछेगा। इंडिया की जो रैंक है वो चौहत्तरवीं आई है 2021 में। क्या स्टेटमेंट सही है कि गलत है? मान लीजिए अगर सही है तो फिर एक भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। अगर गलत है, ठीक, तो ये वाला जो है ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, तो बी एंड सी में से हो जाएगा। दूसरा देखते हैं, नॉर्वे जो है is on the top position in in global energy transition index 2021। तो ये वाला स्टेटमेंट क्या सही है कि गलत है बताइए। तीसरा स्टेटमेंट ये कि वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक जो है वो आर्थिक मंच, जो आपका विश्व आर्थिक मंच है या फिर डब्ल्यू वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है, इसके द्वारा जारी किया जाता है। तो आप लोग को बताना है कौन कौन से स्टेटमेंट इसमें गलत हैं। तो इसमें देखिए पहला और दूसरा स्टेटमेंट गलत है। चौहत्तरवीं रैंक नहीं है, सत्तासीवीं रैंक है, एट्टी सेवन्थ रैंक है 115 में से। और इंडिया की चौहत्तरवीं रैंक पिछले साल थी, ये 2021 की रैंकिंग है, एट्टी सेवन्थ आए हैं हम लोग। और स्वीडन है टॉप पोजीशन पे, ना कि नॉर्वे, ठीक है। और स्वीडन के बाद नॉर्वे, फिर डेनमार्क है। और ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन मिक्स जो है वो कंट्री को उनके एनर्जी सिस्टम के परफॉर्मेंस के हिसाब से इसमें रैंकिंग दी जाती है। और इसको निकालता कौन है सूचकांक भाई साहब? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। आज जब मैं, मतलब कल जब इसका कर रहा था current affair का मैं कर रहा था, तो लाइव चैट में मैंने वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के कौन कौन सी रिपोर्ट सूचकांक आते हैं उसका जो है वेबसाइट का लिंक दिया था, शेयर किया था। आप लोगों ने देखा कि विजिट किया कि नहीं किया? अगर विजिट किया होता तो ये वाला क्वेश्चन आराम से आप कर लेते। देखिए के आर के आर आई नांगला नगाला से संबंधित कौन से स्टेटमेंट सही है? देखिए इंडोनेशिया की एक सबमरीन है जो अभी खो गई है रिसेंटली, और इसमें जो है इसकी लोकेशन 25 माइल नॉर्थ है बाली। बाली एक इंडोनेशिया का ही एक टापू है, उसके जो है उत्तर में 25 नॉल माइल्स पे इसकी लोकेशन बताई जा रही है। और इंडियन नेवी ने अभी अपने डिस्पैच किए हैं कुछ जो है deep submergence rescue vehicle DSRV Visakhapatnam से, ताकि इस इंडोनेशियन नेवी का जो सर्च एंड रेस्क्यू एफर्ट है उसको सपोर्ट मिल सके। ठीक, तो ये तीन स्टेटमेंट है। आप लोगों से क्या पूछा गया, सही पूछा गया। देखिए इसमें सारे ही स्टेटमेंट सही है। और इसके साथ में हम लोग का आज का सेशन ये खत्म होता है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेशन था, कई सारे हमने डिजीजेस से बात करी, आ, से के लिए बात करी, environment और यूएस का क्या आर्मेनियन वाली बात करी आपने, ठीक। इसमें आपने जो है क्वेश्चंस भी दो दो लगाए। अगर आप लोग को अच्छा लगता है प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। जो क्वेश्चंस मैंने पूछे हैं उसको कमेंट करिए। और आप लोग को अगर अच्छा लगता है हमारा गाइडेंस, हमारा कंटेंट, तो आप लोग हमारा UPSC और EPFO का जो है आप Complete Paid Group ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आपको टेस्ट सीरीज़, आपको स्टडी मटेरियल और आपको जो है वन टू वन आपके सारे डाउट यहाँ पे क्लियर किए जाएंगे। टेस्ट सीरीज़ भी आप सिर्फ ले सकते हो, इसमें आपको sectional test, full length test मिल जाएंगे। और इसमें क्या है कि आप सिर्फ टेस्ट से संबंधित जो डाउट्स हैं वहीं पूछ सकते हो। अगर आप लोग ज्वाइन करना तो eight five six four double eight zero five three zero या फिर nine six nine six zero double six zero eight nine पे कॉल करके आप लोग एडमिशन ले सकते हैं। आप लोग हमारा फ्री का ओनली UPSC टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसका जो है ias I S two thousand nineteen करके है UPSC. आप ओनली UPSC चैनल करके करोगे तो आप लोग को मिल जाएगा, ठीक। तो चलिए कल आप लोग से फिर सुबह मुलाकात होगी छः बजे, तब तक के लिए आप लोग से लेते हैं अलविदा। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है, वंदे मातरम।